हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to send Discord channel messages for new Notion database item. तो सपोज करिए आप और आपके टीम मेंबर्स नोशन का इस्तेमाल करते हैं हर टाइप के रिकॉर्ड को मेंटेन या क्रिएट करने के लिए, और आप Discord Channel का इस्तेमाल करते हैं कम्युनिकेशन के लिए। अब आप ये चाहते हैं कि जब भी नोशन में कोई नया आइटम क्रिएट हो, Discord Channel पे ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स के साथ आपकी टीम अपडेट हो जाए। पर इस पे एक समस्या है। समस्या ये है कि नोशन और डिस्कॉर्ड के बीच में कोई भी डायरेक्ट इंटीग्रेशन या कनेक्शन नहीं है, इसलिए आपको ये प्रोसेस मैन्युअली करना पड़ सकता है। पर आज मैं आपके लिए एक ऐसा ऑटोमेशन लेके आया हूं Pabbly Connect की मदद से कि जैसे ही नोशन में कोई नया आइटम क्रिएट हो, Discord Channel पे ऑटोमेटिकली एक मैसेज चला जाए। तो आइए मैं आपको बताता हूं अपनी स्क्रीन पे कि कैसे मैं ये ऑटोमेशन बना रहा हूं।
जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है मेरे नोशन का डेटाबेस अपकमिंग इवेंट्स के लिए, और इसमें मैंने अपकमिंग इवेंट्स की सारी डिटेल्स डाल के रखी हैं, जैसे इवेंट का नाम, details, start date, end date and guest का नाम। और हम चाहते हैं कि जैसे ही हम यहाँ पे कोई नया इवेंट ऐड करें, notion database से ऑटोमेटिकली Discord Channel पे एक मैसेज शेयर हो जाए ताकि हमारे टीम मेंबर्स अपडेट हो जाएं। तो यहाँ गाइस हमको notion database को Discord Channel से कनेक्ट करना पड़ेगा और इसके लिए हम आज यूज करेंगे Pabbly Connect। तो चलते हैं हमारे न्यू टैब पे और यहाँ पे टाइप करते हैं W W W dot P A B B L Y dot com slash connect, click enter. तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। Pabbly Connect एक अमेजिंग सॉफ्टवेयर है, इसकी मदद से आप मल्टीपल एप्लीकेशन को कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप न्यू यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने फ्री टास्क मिलेंगे ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। मैं एक एग्जिस्टिंग यूजर हूं तो मैं जाऊंगा साइन इन पे और मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे। क्योंकि आज हमको एक ऑटोमेशन क्रिएट करना है तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पे और यहां आप देखेंगे Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है क्रिएट वर्कफ्लो पे और इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं इसे नाम दूंगा नोशन टू डिस्कॉर्ड। क्लिक करेंगे क्रिएट पे। इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने दो बॉक्सेस आएंगे। तो ये होते हैं trigger and action. Basically trigger and action ऐसे कॉन्सेप्ट या प्रिंसिपल है जिसमें हमारा पूरा ऑटोमेशन वर्क करता है। अगर हम इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर का मतलब होता है व्हेन दिस हैपन और एक्शन का मतलब होता है डू दिस, मतलब जब ऐसा हो तो ऐसा करो। तो आज हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होने वाली है नोशन, ताकि मैं कोई भी डेटा नोशन पे अपडेट करूं तो automatically same details as a message Discord पे चली जाए। सो यहाँ ट्रिगर विंडो पे हम सर्च करेंगे नोशन, सिलेक्ट करेंगे नोशन एंड इसके बाद ट्रिगर इवेंट पे हम सिलेक्ट करेंगे न्यू database आइटम, क्लिक करेंगे कनेक्ट पर, सिलेक्ट करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन। यहाँ गाइस हमको नोशन अकाउंट को Pabbly Connect से कनेक्ट करना है। ये करने के लिए सिंपली हमको कनेक्ट विद नोशन पे क्लिक करना है।
तो हमने पहले से ही नोशन अकाउंट पे लॉगिन कर लिया है, तो हमको सिलेक्ट करना है सिलेक्ट पेजेस पे। और आप यहाँ देखेंगे हमारे सारे डेटाबेस की लिस्ट जो हमने notion database पे क्रिएट करे थे वो आ गई है। और हमको सिलेक्ट करना है कि कौन से पेज की एक्सेस हमें Pabbly Connect को देनी है। तो हम यहाँ सभी पेजेस को सिलेक्ट करेंगे और नीचे आगे क्लिक करेंगे अलाउ पे, अलाउ एक्सेस। तो आप देख सकते हैं ऑथराइजेशन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है और आप यहाँ देखेंगे हमारा नोशन अकाउंट Pabbly Connect से कनेक्ट हो गया है। इसके बाद ये हमसे पूछेगा डेटाबेस आईडी। जितने भी डेटाबेस हमने क्रिएट करे थे वो सब यहाँ पे शो होने लगेंगे। हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे हमारा डेटाबेस। तो हमारे डेटाबेस को हमने नाम दिया था अपकमिंग इवेंट्स। इसको हम सिलेक्ट करेंगे कि हम, हम चाहते हैं कि जो भी न्यू डिटेल्स या जो भी न्यू आइटम्स यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं अपकमिंग इवेंट डेटाबेस में, वो हमको Pabbly Connect में कैप्चर करें। इसके बाद आप देखेंगे save and send test request का बटन। इस पे क्लिक करते ही नई डिटेल्स हमने notion database पे डाली थी वो Pabbly Connect के पास आ जाएगी। मतलब ये वाली डिटेल्स Pabbly Connect के पास। तो अभी हमने इस डेटाबेस पे ये इवेंट बनाया है जिसको हमने नाम दिया है डेवलपर कॉन्फ्रेंस। डिटेल्स हमने ये दी है, स्टार्ट डेट है 11 फरवरी 2023 एंड एंड डेट है 15 फरवरी 2023। गेस्ट है डेमो यूजर। अब हम चलते हैं Pabbly Connect पे और क्लिक करते हैं save and send test request पर और देखते हैं कि क्या ये डिटेल्स Pabbly Connect के पास आ रही है या नहीं। तो क्लिक करते हैं save and send test request और देखिए इस पे क्लिक करते ही हमारे पास एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है और आप यहाँ देखेंगे जो सेम डिटेल्स जो आइटम हमने नोशन पे क्रिएट किया था उसका रिस्पॉन्स यहाँ पे आ चुका है। तो ये थी हमारी स्टार्ट डेट, ये था हमारा डेमो यूजर जो गेस्ट का नाम था, और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो ये था हमारा कॉन्फ्रेंस का नाम। तो डिटेल्स यहाँ पे हमारी न्यू इवेंट की Pabbly के पास कैप्चर हो चुकी है। इसका मतलब हमारा first step of integration successful हो गया है। अब हम चलते हैं हमारे स्टेप 2 पर, क्योंकि हमको यही same details as a message Discord channel पर भेजनी है। तो आते हैं, स्क्रॉल करेंगे नीचे, चूज ऐप पे जाएंगे और सर्च करेंगे डिस्कॉर्ड, सिलेक्ट करेंगे और एक्शन इवेंट पे सिलेक्ट करेंगे सेंड चैनल मैसेज, क्योंकि हमको same details as a channel message Discord पर भेजनी है। क्लिक करेंगे कनेक्ट पे और आप यहाँ पे देखेंगे वेबहुक यूआरएल। Pabbly Connect को Discord channel से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले हमको एक वेबहुक यूआरएल क्रिएट करना पड़ेगा। तो चलते हैं हमारे Discord channel पर, राइट कॉर्नर पे डाउन एरो पे क्लिक करना है, जाना है सर्वर सेटिंग पे और यहाँ पे आप देखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पर इंटीग्रेशंस। इंटीग्रेशंस पे क्लिक करते ही क्लिक करना है वेबहुक पे। इसके ऊपर आप टॉप पे देखेंगे यहाँ पे लिखा आएगा न्यू वेबहुक। वेबहुक पे क्लिक करना है और आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे एक वेबहुक क्रिएट हो गया है। इसको एक नाम देना है, तो इसको हम नाम देते हैं नोशन, नोशन, और फिर सेलेक्ट करना है हमको चैनल, मतलब इस वेबहुक यूआरएल का यूज करके हमको कौन से चैनल पे मैसेज भेजना है। तो जो हमारा चैनल होने वाला है डेमो नोशन। डेमो नोशन मैंने इसलिए सिलेक्ट करा है क्योंकि मैं इस वेबहुक यूआरएल की मदद से इस चैनल पर मैसेज भेजना चाहता हूं।
कॉपी करेंगे अपना वेबहुक यूआरएल, क्लिक करेंगे सेव चेंजेस पे और आप देखेंगे हमारा यहाँ पे नया वेबहुक यूआरएल क्रिएट हो चुका है। अब हमको यही वेबहुक यूआरएल यहाँ पे पेस्ट करना है हमारे Pabbly Connect पे। वेबहुक यूआरएल पेस्ट करने के बाद हमको टाइप करना है एक मैसेज। ये वही मैसेज है जो हमको Discord Channel पर भेजना है। तो मैं एक मैसेज ड्राफ्ट करूंगा यहाँ पे और मैं चाहता हूँ मेरा मैसेज हो हेलो टीम। सो ये है मेरा message, hello team, we have a new upcoming event, details are as follows. तो इवेंट का नाम, इवेंट का start date, event end date, description and guest. अब हमको यहाँ पे यही सारी डिटेल्स एंटर करनी है जो हमें रिस्पॉन्स पे मिली है। तो रिस्पॉन्स हमको जो ट्रिगर इवेंट पे मिला था, हमको वही डिटेल्स का यूज करके यहाँ पे मैपिंग करनी है। सो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी जो इवेंट की स्टार्ट डेट थी वो थी 11 फरवरी 2023, event end date, details and event का नाम। तो हम यही डिटेल्स को यहाँ पे मैप करेंगे। तो मैपिंग एक बहुत ही आसान प्रोसेस है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जाना है नोशन न्यू database आइटम पे और आप यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे सारे रिस्पॉन्सेज मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे मैप करना है इवेंट का नेम। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इवेंट नेम पे और देखते हैं यहाँ पे इवेंट नेम। तो जैसे कि आपको मालूम है हमारा ये है इवेंट नेम डेवलपर्स कॉन्फ्रेंस। अब हम मैप करेंगे इवेंट स्टार्ट डेट। तो ये थी हमारी इवेंट की start date, event end date, ये है हमारी इवेंट एंड डेट 15 फरवरी 2023। देन आता है डिस्क्रिप्शन। जो मैसेज हमने यहाँ पे टाइप किया था डिटेल्स में, we will have, we will be having developer conference with all the new and old developers. हमको ये वाला डिस्क्रिप्शन यहाँ पे पेस्ट करना है मैपिंग के थ्रू। तो ये है हमारा डिस्क्रिप्शन एंड देन आता है गेस्ट। तो गेस्ट था हमारा डेमो यूजर। तो ये हमने पूरा मैसेज ड्राफ्ट कर दिया है। यही मैसेज हमें Discord Channel पर भेजना है। अब आते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप पे जो है बॉट नेम। तो Discord Channel पर बॉट का यूज करके हम ये मैसेज भेजते हैं। तो आप इस बॉट को कोई भी नाम दे सकते हैं। मैं इस बॉट को नाम दूंगा नोशन। इसके बाद आप आते हैं बॉट आइकन पे। तो आप बॉट आइकन पे भी एक फोटो लगा सकते हैं या कोई इमेज यूज कर सकते हैं। तो आप किसी इमेज का यूआरएल यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं और आपके पास बॉट का आइकन भी आ जाएगा। तो ये एक मैंडेटरी स्टेप नहीं है, इसलिए मैं इसको छोड़ रहा हूँ। और टेक्स्ट टू स्पीच को मैं करूंगा डिसेबल। अब हम सिंपली क्लिक करेंगे save and send test request पर।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे को एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है, मतलब जो मैसेज यहाँ पे मैंने ड्राफ्ट किया था वो Discord channel पर जा चुका है। अब हम चेक करेंगे हमारा Discord channel कि क्या ये मैसेज वहां पे पहुंचा है या नहीं। तो चलते हैं हमारे Discord channel पर और आप देख सकते हैं कि वो मैसेज जो हमने ड्राफ्ट किया था Pabbly Connect पे वो हमें यहाँ पे रिसीव हो चुका है। तो मैसेज ये कहता है कि hello team, we have a new upcoming event, details are as follows, event name developers conference, event start date 11 फरवरी 2023, event end date 15 फरवरी 2023 and description we will be having developer conference with all the new and old developers, guest, demo user. इसका मतलब हमारा ऑटोमेशन काम कर रहा है। Notion database पे कोई भी मैं इवेंट ऐड कर रहा हूं तो notion database से ऑटोमेटिकली Discord channel पर एक मैसेज जा रहा है। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं एवरी 8 आवर्स। इसका मतलब Pabbly Connect और notion database के बीच में पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है और इस टाइप के कनेक्शन में Pabbly Connect हर 8 घंटे में नया डेटा Notion से फैच करेगा और इस ऑटोमेशन में प्रोसेस करेगा। तो अभी हमारा ऑटोमेशन कंप्लीट हो चुका है और अगर आप भी इस ऑटोमेशन को यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.